दियर स्टूडेंट्स चलिए हम लोग चलते हैं क्लास 12 के लिए हम लोग केमस्ट्री पढ़ना शुरू करते हैं ठीक है तो क्लास 12 में अगर बात किया जाए तो हम लोग केमस्ट्री में जो पढ़ रहे थे हैं उसके आगे हम लोग पढ़ना स्टार्ट करते हैं आपको पता हो होगा हम लोग जो में नाम से भी जानते हैं तो कुल मिलाकर हम लोग एथिल एथिल अलकोहल के बारे में उसका अनुसूत्र उसका निर्मान उसका उपयोग इसके बारे में हम लोग पढ़ रहे थे पढ़ लिया था लेकिन अभी हम लोग इसका अभी किरिया को पढ़ रहे थे तो चलिए आगे हम लोग चार तरह का अभी किरिया देखे थे अब पांच म क्लोरीन के साथ कि आखिर एथिल अलकोहल को क्लोरीन के साथ अगर करते हैं तो किसका निर्मान होता है ठीक है तो चले लिखा जाए फर्स्ट एरो देखर जब एथिल अलकोहल को क्लोरीन के साथ अविकिरिया कराया जाता है तो अग्राया जाता है तो एसे टल्डी हायड देखिएगा लिखा हुआ है एसे टर्ल्डी हाइड एसे टल्डी हाइड और एसे टल्डी हाइड का फर्मुला याद रखेगा CH3CHO Acetyl Dehyde का निर्मान होता है का निर्मान होता है यानि अभी हम लोग पढ़े कि जब किसी भी Ethyl Alcohol को कुलोरीन के साथ अगर हम लोग reaction कराते हैं It means उसके निचे विक्रिया लिखेंगे Ethyl Alcohol का फार्मूला पता है ना C2H5 OH या Ethyl Alcohol हो गया और कुलोरीन तो कुलोरीन अकेला नहीं होता है यह Cl2 के रूप में होता है Cl2 के साथ अगर reaction कराते हैं हम लोगों को क्या बनता है Acetyl Dehyde Acetyl Dehyde का फार्मूला भी बताएं CH3CHO यही है हम लोग का Acetyl Dehyde Acetyl Dehyde ठीक है Acetyl Dehyde प्लस 2HCl ठीक है 2HCl तो कुल मिला कर अगर देखा जाए तो हम लोग Acetyl Dehyde का निर्मान कैसे होता है जब AlcoHol देखिए इसको Ethyl AlcoHol भी बोलता है सिर्फ AlcoHol भी बोला जाता है तो अगर AlcoHol को कुलोरीन के साथ अगर अभी किरिया कराएंगे तब पर अभी हम लोगों को क्या बनेगा Acetyl Dehyde ठीक है तो इस तरीके से हम लोग अभी किरिया को देख रहे थे ठीक है चलिए दूसरा बात अब हम लोग आते हैं एक नोट में चीज को सीखते हैं ध्यान रहे हम लोग एथिल अलकोहल का पांच तरह का विकिरिया देखे हैं कि किसके किसके साथ अभी किरिया होने पर क्या क्या होता है जैसे हम लोग एथिल अलकोहल को कारबॉक्सलिक अमल के साथ देखे हैं कि कारबॉक्सलिक अमल के साथ क्या होता है Sulfuric Amul के साथ क्या होता है Helogen Amul के साथ क्या होता है ना तो ये सब के बारे में हम लोग Sodium धातु के साथ वे विकेरिया देखें कि Sodium धातु के साथ करते हैं तो क्या बनता है तो इन सब सीजों को लिखने के बाद उसके नीचे ना एक नोट में पॉइंट करके लिखिएगा, नोट में लिखना है, क्लोरोफॉर्म या आयोडोफॉर्म परिच्छन, द्वारा मेथिल अलकोहल और एथिल अलकोहल में अंतर दिखाया जाता है, नोट में अंतर दिखाया जाता है, चलिए, अभी हम लोग क्या लिखें, देखिए, नोट में करके लिखें न, आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म या दोस्तों, क्लोरोफॉर्म, ठीक है, ये क्लोरोफॉर्म या आयोडोफॉर्म क्या है, एक योगिक है, जो किसके लिए काम क करता है दोस्तों तो यह जो काम करता है हम लोगों का यह काम करता है अंतर दिखाने के लिए किसमें किसमें अंतर तो आपको दिखाता है मेथिल अलकोहल मेथिल अलकोहल और एथिल अलकोहल ठीक है तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे हम लोगों को कि आयोडो फॉर्म पर इच्छन या या फिर हम लोग क्लोरो फॉर्म का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हम लोग क्लोरो फॉर्म का भी इस्तेमाल कर सकते हैं यानि दोनों में से किसी का भी इस्तेमाल करेंगे किसके लिए तो मेथिल अलकोहल और एथिल अलकोहल में अंतर निकालने के लिए सवाल आता है कि मेथिल अलकोहल और एथिल अलकोहल में अंतर किसके द्वारा दिखाया जाता है किसका test किया जाता है तो आप इसका answer chloroform भी बोल सकते है या iodophone भी बोल सकते हैं ठीक है चलिए अब हम लोग आईए चलता है next topic को पढ़ता है जो हम लोग के लिए बहुत important है that is उसका नाम है ether ठीक है उसका नाम है ether अब हम लोग topic बनाएंगे ether के बारे में हलांकि आप तो सिखे ही होंगे कि ether क्या है और इसका पहष्चान क्या है ether से जुड़ा हुआ हम लोग IOPAC नाम पहले पढ़ चुके हैं तो फिलाल जैसे हम लोग सब के बारे में पढ़ते हैं वैसे ही ether के बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे तो पहला पॉइंट्स देंगे इसका समान्य सुत्र के बारे में पहला समान्य सुत्र समान्य सुत्र समान्य सुत्र क्या होता है R, Oxygen, R- जहां R बराबर R- हो भी सकता है और R, R- इक्वल नहीं भी हो सकता है आपको पता है न तो इन चीजों को यह समान्य सुत्र होता है किसी भी ether में हम लोग इन चीजों को सिख़्े हुए हैं कि आखिर यह बोल क्या रहा होता है R, O, R- का मतलब क्या होता है इसका मतलब हम लोग चीजों को सिख़् चुके हैं चलिए आए हम लोग चलते हैं next उसके निर्मान में जैसे कि इथर का निर्मान कैसे होता है ठीक है लिखा जाए निर्मान में ये दूसरा point है कि आखिर हम लोग निर्मान कैसे करते हैं अभी तक तो हम लोग सिखें ना क्या सिखें वही कि इथर का समाने सुत्र क्या होता है तो लेकिन दोनों एक रह सकता है अलग अलग रह सकता है चलिए निर्मान में हम लोग फरस्ट अरू देंगे ठीक है कि इसका इथर का निर्मान कैसे होता है लिखा जाए जब अलकोहल के वास्प को जब अलकोहल के वास्प को उच्च ताप पर उच्च ताप पर उच्च ताप पर प्रवाहित किया जाता है तो प्रवाहित किया जाता है तो इथाक्सी एठेन का निर्मान होता है इथाक्सी एठेन का निर्मान होता है चलिए यहां पर देख पा रहोंगे कि हम लोग को निर्मान कैसे होता है तो alcohol को वास्प के उपस्तिति में यानि कि निरुवल के वास्प जो रहता है ना तो alcohol का formula क्या होता है C2H5OH जब दोस्तों इसको उच ताप पर प्रवाहित करते हैं उच ताप यानि कि high temperature एक उत्परिरा का काम कर रहा है तो हम लोगों का ethoxy ethane बन रहा है तो ethoxy ethane कैसे होता है CH3, CH2, O, CH2, CH3 हम लोग किधर भी carbon chain मना सकते हैं इसको ethoxy ethane बोलते हैं और जो बाहर होता है ना OH2O होता है टिक है अब जरा इसको ना हम लोग संतुलित कर लेते हैं तो carbon 1, 2, 3, 4 carbon है तो यहां दो है तो दो से multiple करेंगे hydrogen 10 हो जा रहे है hydrogen 3, 2, 5, 3, 8, 2, 10 और 2, 12 हो जा रहे है तो यहां पर प्मांदोना 10 ही hydrogen है और यहां पर hydrogen फिर से मिला लेते हैं तो hydrogen कितना है वही यहां पर तो hydrogen अच्छा C2H5OH होता है न गड़ बड़ हो रहे हैं यहां पर alcohol का formula तो C2H5OH होता है कारबन यहां पर हो जाएगा चार hydrogen भी हो जाएगा दस और दो बारह इस तरीके से हम लोग दोनों क्या हो गया संतुलित हो गया तो निर्मान में हम लोग यह सिखे कि कि इसी भी एथिल अलकोहल को या फिर अलकोहल को ऊच ताप पे अगर परवाहित के जाता है तो यह हम लोगों को क्या है आप इसका नाम निचे लिखेगा निचे अच्छा लगता है इसका नाम है एथाउकसी Ethan ठीक है एथाउकसी Ethan तो फूल मिलाकर अगर देखा जाया तो हम लोग इथर के निर्मान بھی देख रहे हैं यहले निर्मान हम लोग कंप्लेट हो गए इसका एक त्रीके से निर्मान कहा जाता है जैसे कि आप अलो लकोहला का निर्मान दू तीन तरीके से सीखत है我是 यहां पर ये कि अब आए निफिस्ट देखते हैं तीसरा नमबर जून के बारे मिस通 शिखते हैं है किisEh trigger यानि कि किसका गुन भाई तो इथर का कि इथर का क्या गुन है सबसे पहला तो हम लोग गुन में लिखते हैं उसके नीचे एरो देकर लिखेंगे इथर के गुन निमने लिखित है इथर के गुन निमने लिखित है पहला यह रंग हिन द्रव है और हम पहले ही बता चुके हैं सबसे important तो आँख बंद करके लिखना है रंग है इसको याद करने का जरूत नहीं है अगर कहीं भी chemistry में आ गया तो उसके गुन के बारे में फिर दूसरा लिखेंगे इथर में carbon oxygen बंधन इथर में carbon oxygen बंधन ध्रूविये होता है ध्रूविये होता है देखिए इसमें बोल रहां कि इथर में जो होते हैं carbon और oxygen जैसा कि आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर carbon है यहाँ पर oxygen है तो पूरा इथर बन रहा है तो बोल रहा कि इथर में जो carbon oxygen बंधन होता है न वो धुरूविय होता है, और धुरूविय का मतलब दोस्तों, धुरूविय का मतलब होता है कि positive और negative, टीक है, यानि कि ये जब तूटता है ना, तो plus और minus में तूटता है, इसलिए यहाँ पर बोला गया, धुरूविय होता है, ठीक है, इनके द्विध्रु आघुर्न 1.18 होता है देखिए फिजिक्स में हम लोग द्विध्रु आघुर्न के बारे में पढ़ेँ वही बात यहां पर भी है कि इथर के योगिक का जो द्विध्रु आघुर्न होता है इथर के योगी का जो द्विधुरु आघुर्ण होता है वो कितना होता है 1 by 2,8 ठीक है याद रखिएगा 1 by 2,8 उसके बाद चौंथा लिखेंगे गुन गुन तीसरा हो गया ना चौंथा चौंथा में लिखा जाए इनका कुवथनांग किनका कुवथनांग इथर में न पढ़ रहे हैं इथर का न कुवथनांग हाँ तो लिखा जाए इनका कुवथनांग अलकेन तथा अलकोहल के योगिकों के अपेच्छा इनका कुवथनांग के योगिकों के अपेच्छा क्वे होता है देखिए कोथनांग का मतलब क्या उबलना यानि कि ब्वालिंग पॉइंट ठीक है तो याद रहे इथर का जो ब्वालिंग पॉइंट है जो उबलता है किसे से किसे कम रहता है तो एथिल अलकोहल यानि कि C2H5OH जिसको अलकोहल भी बोलते हैं या फिर अलकेन जिस्का नाम है जिसका नाम है थम्ब फि esEr नाम ही थम्ब फिक है उसका नाम ही थम्ब तो थम्ब के अनुसार पांचवां में लिखा जाए पांचवां गुन में थम्ब के अनुसार इधर में इधर में चार कार्बन से कम हो तो वे जल में विले होते हैं देखिए अब एक थम्ब बेग्यानिक है और ये क्या बताया तो थम्ब ने यह जनकारी दिया कि अगर किसी भी इधर में अगर चार से कम परमानु रहेगा जिसे इधर हुआ एक कारबन परमानु चाहे दूग कारबन चाहे तिन गो कारबन चार से अगर कम हुआ तो वो उसका जो है जल में विले होता है, जल में घुलनसील होता है, विले मतलब घुलनसील, तो ध्यान रहे, कौन-कौन इथर का योगिक घुलता है, तो अगर वो इथर में एक कारबन रहा, तपर भी घुलेगा, दो रहेगा, घुलेगा, तिन रहेगा, वाटर में घुलेगा, पाने में घुल तो इस तरीके से हम लोग 4-5 इसका किसके बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग तो इथर के बारे में न तो 45 हम लोग इसका गुन किये जो इथर का गुन कहलाता है अब आईए हम लोग चलते हैं इथर का अविकिरिया को पड़ते हैं that is a point number three ठीक है इथर के अविकिरिया इथर की कर दिजागा इथर की अविकिरिया तो इथर की अविकिरिया हम लोग तीसरा points बनाएंगे और उसमें पहला लिखेंगे रेखो इथर जो अब हम लोगों का fix हो गया अब जो यहां अविकिरिया कराएंगे अलग-अले योगी के साथ कराएंगे oxygen nitrogen कुछ भी हम लोग लगा सकते हैं सिवाए हम लोगों को इथर हम लोगों का चेंज नहीं होगा इथर का तो इथर ही रहेगा लेकिन इथर के साथ जो दिया गया अविकिरिया है उसको करने के लिए थोड़ा सा लफड़ा है अब यहां पर देख पा रहूंगे कि अधर का जो अविकिरिया है ना उसका हम लोग अलग-अलग तरीके से तो पहले लिखेगा हैलोजन के साथ तीक है अब हैलोजन के साथ का मतलब क्या हुआ हैलोजन का मतलब हुआ कोई भी एक्स यहां पर हैलोजन हम लिख दिये हैं क्योंकि यह पहला पॉइंट था हैलोजन के साथ हाना है अब से तो अब हैलोजन के साथ हाना है अब से इसका मत बहारे आएंगे आन्टी यदि भर्ण कुल यूरिन बाहरे मन बियाल ब्रोमीन आएंगी आन्टी आएंगे ऐसे हीए तो कुल मिलाकर देखा जाए तो एकस के जगाप के हम लोग्स फ्लूरिन के तो पहले इसके नीचे लिखा जाए कुछ बात लिखा जाए जब इथर को किसी हैलोजन के साथ किसी हैलोजन के साथ अब किरिया कराया जाय तो अब किरिया कराये जाये तो वन डाई क्लोरो कॉमा डाई एथिल इथर बनता है कॉमा डाई एथिल इथर बनता है चलिए अब पहले इसका रूल्स देखेंगे हम लोग कि आखिर वन डाई क्लोरो डाई एथिल इथर बनता कैसे है इसका सबसे पहले रूल्स को समझेंगे हम लोग यहां पर देख पार होंगे कि एक इथर है अब इथर वही अब रख लिलते हैं जो एक्जामपल दिये थे च थरी च टू ओ यहां पर खाली स्थान है खाली स्थान नहीं मतलब कि यहां पर बॉंड जूड़ रहा है ओ यहां पर च टू च थरी ठीक है यही तो था ना अब अब के रिया जिसको हम लोग इथर बोल रहे है ठीक है अब इस इस इथर को हम लोग किसके साथ रियक्शन कराएंगे दोस्त एक्स के साथ एक्स का मतलब क्या है एक्स का मतलब हैलोजन फ्लोरिन क्लोरिन ब्रोमिन आयोडिन कुछ भी तो यहां से जो हम लोगों को प्रोडक्ट मिलेगा यहां से जो हम लोगों को ठीक है फिर CHCl यानि oxygen के साथ फिर हम लोगों को CH फिर CL ठीक है और फिर CH3 और H2 यानि कि इधर ही जोड़ दिये जगह नहीं था तो CH3 CH3 प्लस H2 देख पार हूँगे आप कि हैलोजन के साथ अगर हम लोग इधर का विकिरिया कराते हैं तो इधर का फर्मूला होता है CH3 CH2 O ठीक है तो और O है और O के साथ भी CH2 CH3 जुड़ा हुआ है तो हम लोग कह सकते हैं कि यह इधर है और इधर को जब X के साथ एक्स का मतलब हैलोजन के साथ कराते हैं अविकिरिया तो हम लोगों को इस तरीस के से कुछ अविकिरिया लिख सकते हैं बहुत सारा जैसे मान लिया एक्जामपल ठीक है ऐसा कुछ है चाहिए थ्री और ठीक है ऑक्षिजन ठीक है ऑक्षिजन उस्ति है ठीक है और देख घ्रीच तो यहां पर देख पा रहे होंगे कि इस तरीके का यूगिक है जिसको हम लोग क्या कहता है इथर कहते हैं ठीक है जब इसको अगर हम लोग हैलोजन के साथ करेंगे एटनेंस हैलोजन का मतलब क्या दोस्तों हैलोजन का मतलब वही फ्लॉरिन क्लॉरिन ब्रॉमिन अगर इस हैलोजन को हम लोग क्या लिख सकते हैं तो इस हैलोजन को हम लोग सिर्फ एक्स नहीं लिख सकत यहां पर हम लोगों को BR2 यूज कर रहे हैं तो यहां पर रूल्स को देखिए कि यहां से लेकर यहां तक तो इथर है यह X है और X के रूप में हम क्या इस्तेमाल के हैं BR2 और फिर इससे यहां पर कलोरीन था उसको इससे जोड़ दिया है किसे जो हम लोगों को पर्थिपल बन रहा था तो यहां पर देख पा रहोंगे कि BR2 को एड़ कर रहें तो यह दोनों प्रिये लोगों जब एड़ कर रहा था देख रहें एकस के जगह पर यहां पर मैंस्टेक हो गया तील नहीं होगा एकस होगा यहां पर भी एकस होगा दोस्त ठीक है सुधार कर लेज़ेगा आप तो यहां पर स्टीएज थ्री ओस्टीए जोड़ यह कहीं दूसरे जगे इ त्रीएज टू और छीएज थ्री ठीक है अब सी एस थ्री का मतलब क्या हुआ एक कारवन और एक करवन ये दो कारवन हैं कि अच्छा हां एक दो तीन तीन ही है ना तो यहनि है भी तो मिन ले लिए थीए अच्छा फिर क्या बोल रहा है कि कि यह तरी इतना इतना इज मैक्सिमम मैक्सिमम बूल रहा है तो इसलिए एक्स का वेलू यहां पर हम लोग जो रखेंगे सबसे पहला तो क्लोरिन रखेंगे ठीक है और दूसरी बात की अब चलिए तो इस तरीके से हम लोग डियक्शन को कम्प्लीट कर सकते हैं इतमों की एक्स जोड़ना है तो आप किसी भी को X जोड़ो लो जैसे माल लिया CH3 और यहां पर सुरी यहां पर oxygen है और एक यहां से hydrogen हटा दिजे और एक यहां से BR जोड़ दिजे और यहां CH2 कर दिजे और एक तरफ BR जोड़ दिजे जैने हम लोगों का rules के अनुसार ही काम करना है oxygen के दोनों तरफ क्या जोड़ा हुआ है X X तो oxygen के दोनों तरफ BR जोड़ दिया और बाद में H2 बाहर हो जाएगा तो इस तरीके से हम लोग examples के तोर पे question किये कि किसी भी हईलोजन के साथ । अगर हम लोग reaction कराते हैं किस का इथर का तो हम लोगों का क्या क्या बनता है। चलिए यह तो एथा ने आठ आठ का है है हैलोजन के साथ, चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं आठ का B पे लेखता है कि B नमबर सवाल में किसी साथ अभी किनिया कराया जाए तो B transitioning में लिखा जाए साथ होता है H2SO4 H2SO4 ठीक है अब H2SO4 का ही हम लोग अभिकिरिया लिख रहे हैं यानि कि इथर के उपस्थिते में हम लोग सल्फ्यूरिक अमल को एक बर नपवा दीजे तो हम ये बोल रहे थें कि सल्फ्यूरिक अमल को क्या करना है मतलब अभिकिरिया में भाग लिवाना है तो हम लोग क्या लिखेंगे सबसे पर लिखा गए जब इथर को जब इथर को सल्फ्यूरिक अमल के साथ अभिकिरिया कराये जाता है तो सल्फ्यूरिक अमल के साथ अभिकिरिया कराये जाता है तो एथिल एलकोहल का निर्मान होता है एथिल एलकोहल का निर्मान होता है चलिए आप देख पर होंगे कि सर तो एथिल एलकोहल बनाने के लिए सिखा रहे हैं एलकोहल यानि कि आप नश्चा वाले चीज़े बनाया के सिखा रहे हैं तो ऐसा नहीं है भई आप यहां पर देख ल को example के तोर पे हम बता रहे हैं CH3 CH2 O CH2 CH3 ठीक है plus plus H2SO4 यानि कि sulfuricum के साथ अगर reaction कराते हैं तो हम लोगों को क्या क्या बन रहे हैं CH2 CH3 OH plus CH3 CH2 SO4 यानि कि देखिए यह हम लोगों का अभिकारक हो गया अभिकारक मतलब reactant तीर के बाएं तरफ है तीर के यह दाने तरफ है यह हो जाएगा हम लोगों का प्रतिफल तो यहां से ध्यान से देखिए तो यह हम लोगों का अभिक क्या है तो इथर है इसके साथ हम लोग sulfuricum H2SO4 लगाएं तो क्या कुछ बाहर भी हो सकता है तुझे नहीं बाहर नहीं बसर ते इसका जो प्रतिफल बनता है न वह एथिल अल्कोहल एथिल अल्कोहल का मतलब यहां पर देख पा रहे होंगे न क्या है यहां पर हम बोल सकते हैं एथिल हाइड्रोजन सलफेट भी बोल सकते हैं बिल्कुल चाहिए तो आप इस रियक्शन को तो थोड़ा सा याद करना ही पड़ेगा ठीक है चलिए हमलोग आते हैं सी नमबर में टिक है सी नमबर क्या है तो हैजोर्जन हम्लब के साथ बी में क्या है है एमलोजिन लेके सात कि अच्छी के साथ हैं लोग को कैसे रियक्षन बनेगा वो हम लोग देखेंगे अगली में तो आज के लिए इतना ही धन्यवाद